एक दिन की बात है आरोही सुबह पार्क में टहलते हुए जा रही थी तब ही उसे एक रोती हुई बच्ची मिली आरोही ने उससे रोने का कारण पूछा तो लड़की ने बताया की वह जिस गुडिया से खेल रही थी वह इसी पार्क में कहीं खो गई है आरोही ने उस को उसकी गुडिया ढून लाने का आस्वासन दिया जिससे वह बच्ची चुप हो गई आरूही ने गुडिया ढूनने के लिए समय मांगी और फिर दूसरे दिन गुडिया लाने का वादा करके वहां से चली गई पर गुडिया ना तो आरूही को मिली और ना ही उस बच्ची क आरूही ने गुडिया की तरफ से एक काल्पनिक पत्र उस बच्ची को लिखी और जब बच्ची पार्क में गुडिया पाने की आसा में आई तो आरूही ने वह पत्र उस बच्ची को पढ़ कर सुनाया पत्र इस प्रकार था क्रिपा रोना मत मैं समय समय पर उस गुडिया के बारे में तुम्हें लिखती रहूंगी बस तुम रोना मत अब आरू ही रोज उस खोई हुई गुडिया की तरफ से कालपनिक पत्र लिखने लगी और लगभग रोज ही उस बच्ची को पढ़ कर सुनाती जो कि यात्रा का कालपनिक वर्डन हुआ करता था आरू ही ने इस कालपनिक लेकिन रोचक वर्डन ने उस बच्ची को रोने नहीं दिया वह खुसी खुसी अपनी गुडिया की घुमकडी के खिसे सुने लगी अब वह खुस रहने लगी एक दिन जब काफी कहानिया हो गई तो आरूही ने एक दूसरी गुडिया उस बच्ची को ला कर दी जाहिर है वह गुडिया बदले हुई थी उस बच्ची को अपने खोई हुई पुरानी गुडिया जैसे नहीं लगी तो आरूही की ओर दिखने लगी आरूही अंजान मनते हुए गुडिया में जिपके एक चिट को निकाल कर पढ़ने लगी उसमें लिखा गवा था यह मैं ही हूँ तुम्हारी वाली गुडिया जो पार्क में खो गई थी दुनिया भर की लंबी यात्रा की वजह से मैं थोड़ी बदल गई हूँ बच्ची को इस गुडिया और आरूही पर विश्वास हो गया वह गुडिया लेकर अपने घर चली गई वरसो बाद जब बच्ची बड़ी हो गई तो एक दिन वह अपनी अलमारी में कुछ ढून रही थी तो उसका ध्यान उसी गुडिया पर गया जो आरूही ने उसे दी थी बच्चपन की बाते याद करके वह हसने लगी उसे सब समझ आ चुका था कि आरूही ने कैसे इसका मन राखा उसे वह उस गुडिया पर फिर प्यार आने लगा वह उसे बड़े गौर से देखने लगी हुआ था हर वह चीज जिससे तुम प्यार करती हो कभी न कभी तुम से खो जाएगी और जो तुम्हारे पास होगी वही तुम्हारे लिए सच्चे रूप में बनी रहेगी रूप भले भी नहो पर प्यार एकदम खालीस होगा